हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने YouTube channel education teach ashok में और मैं हूं अशोक चौरसिया। तो दोस्तों आज जो है हम आप लोगों के लिए Top 50 polity के इम्पोर्टेंट क्वेश्चन लेकर आए हुए हैं और ये जो 15 क्वेश्चन है ये पेपर में एक बार नहीं, दो बार नहीं, लगभग 20 से 25 बार पूछे जा चुके हैं। तो आप जो है इन 15 क्वेश्चन को या तो रट लीजिएगा या तो अच्छे से आप लोग दिमाग में इसको याद कर लीजिएगा, क्योंकि ये जो क्वेश्चन है पेपर में 20 से 25 बार रिपीट हो चुके हैं। तो फिर चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, 1773 के एक्ट के तहत स्थापित उच्चतम न्यायालय के प्रथम मुख्य न्यायाधीश कौन थे? तो इसका जो आंसर होगा ये ऑप्शन सी होगा, सर एलिजा इम्पे। फिर चलिए क्वेश्चन नंबर सेकंड देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सेकंड है, भारत का अंतिम गवर्नर जनरल कौन था? तो इसका जो आंसर होगा ये ऑप्शन सी होगा, लॉर्ड कैनिंग। तो जो भारत का अंतिम गवर्नर जनरल था ये था लॉर्ड कैनिंग। देश में द्विसदनीय व्यवस्था किस अधिनियम के तहत लागू की गई? तो इसका जो आंसर होगा ये ऑप्शन सी होगा, 1919 का भारत शासन अधिनियम। I mean देश में द्विसदनीय व्यवस्था जो है ये 1919 के भारत शासन अधिनियम के तहत लागू की गई। फिर क्वेश्चन नंबर फोर्थ है, भारतीय संविधान के अस्थायी अध्यक्ष कौन थे? तो इसका जो आंसर होगा ये ऑप्शन ए होगा, डॉक्टर सच्चिदानंद। फिर क्वेश्चन नंबर फाइव है, संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष कौन थे? तो इसका जो आंसर होगा ये होगा option C, doctor Rajendra Prasad. अब देखिए क्वेश्चन नंबर फोर्थ में आया था भारतीय संविधान के अस्थायी अध्यक्ष कौन थे। तो जब पेपर में पूछा जाएगा कि भारतीय संविधान के अस्थायी अध्यक्ष कौन थे तो इसका आंसर होगा डॉक्टर सच्चिदानंद। लेकिन पूछा जाएगा अगर अस्थायी अध्यक्ष कौन थे तो इसका आंसर होगा डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। तो चलिए क्वेश्चन, फिर क्वेश्चन नंबर सिक्स है, संविधान सभा में महिलाओं की संख्या कितनी थी? तो इसका जो आंसर होगा ये ऑप्शन सी होगा, I mean 15। भारतीय I mean संविधान सभा में महिलाओं की कुल संख्या 15 थी। फिर क्वेश्चन नंबर सेवन है, उद्देश्य प्रस्ताव को कब स्वीकार किया गया? तो इसका जो आंसर होगा ये ऑप्शन ए होगा, 22 जनवरी 1946 को, अर्थात 22 जनवरी 1946 को उद्देश्य प्रस्ताव को स्वीकार किया गया। अब चलिए इसके बारे में एक चीज़ और जान लेते हैं जिससे पेपर में अक्सर क्वेश्चन आता है। तो ये जो है ये 13 दिसंबर 1946 को पंडित जवाहरलाल नेहरू ने संविधान सभा में उद्देश्य प्रस्ताव को पेश किया, जिसे 22 जनवरी 1946 को सर्वसम्मति से स्वीकार कर लिया गया। और उद्देश्य प्रस्ताव को ही प्रस्तावना कहते हैं। तो पेपर में ऐसा भी क्वेश्चन आता है कि क्या उद्देश्य प्रस्ताव ही प्रस्तावना है? तो तो इसका जो आंसर होगा ये करेक्ट होगा, क्योंकि उद्देश्य प्रस्ताव को ही प्रस्तावना कहते हैं। फिर चलिए क्वेश्चन नंबर एट है। क्वेश्चन नंबर एट है, प्रारूप समिति का गठन कब किया गया? तो इसका जो आंसर होगा ये ऑप्शन ए होगा, twenty nine twenty nine अगस्त 1947 को, आई I mean mean, उनतीस अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को प्रारूप समिति का गठन किया गया। फिर क्वेश्चन नंबर नाइन है, प्रारूप समिति का अध्यक्ष किसे चुना गया? तो इसका जो आंसर होगा ये ऑप्शन बी होगा, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर को। तो क्वेश्चन नंबर टेन है, भारतीय संविधान में मूल अधिकार कहाँ से लिए गए हैं? तो इसका जो आंसर होगा ये ऑप्शन सी होगा, अमेरिका से। आई I mean भारतीय संविधान में जो मूल अधिकार है यह अमेरिका से लिया गया है। फिर क्वेश्चन नंबर इलेवन है, भारतीय संविधान में मूल कर्तव्य कहाँ से लिए गए हैं? तो इसका जो आंसर होगा ये ऑप्शन डी होगा, सोवियत संघ। तो भारतीय संविधान में जो मूल कर्तव्य है ये सोवियत संघ से लिए गए हैं। फिर क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, भारतीय संविधान की प्रस्तावना को कितनी, अब तक कितनी बार संशोधित किया गया है? तो इसका जो आंसर होगा ये ऑप्शन बी होगा, एक बार। आई I mean mean, अब तक प्रस्तावना को मात्र एक बार संशोधित किया गया है। तो पेपर में ऐसा भी क्वेश्चन आता है कि भारतीय संविधान की प्रस्तावना को एक बार अगर संशोधित किया गया है तो यह कैवे संविधान संशोधन के द्वारा और कब किया गया था? तो भारतीय संविधान की जो प्रस्तावना है इसको एक बार अब तक संशोधित किया गया है, यह बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा उन्नीस सौ छिहत्तर में किया गया था। तो फिर अग, अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, भाषा के आधार पर गठित होने वाला भारत का पहला राज्य कौन है? तो इसका जो आंसर होगा ये ऑप्शन सी होगा, आंध्र प्रदेश। क्वेश्चन नंबर जो फोर्टीन है यह है, विधि के समक्ष समता की व्यवस्था कहाँ से ली गई है? तो इसका जो आंसर होगा ये ऑप्शन सी होगा, ब्रिटेन से। फिर हमारे वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, प्रेस की प्रेस की स्वतंत्रता को भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के तहत निहित किया गया है? तो इसका जो आंसर होगा ये होगा ऑप्शन सी, अनुच्छेद उन्नीस फर्स्ट का का से किया गया है। तो दोस्तों आई होप आप सबको वीडियो पसंद आया होगा। तो आप इस वीडियो को एक से दो बार ज़रूर देख लीजिएगा और एक एक क्वेश्चन को आप लोग याद कर लीजिएगा। और ये जो क्वेश्चन है पेपर में 20 से 25 बार रिपीट हो चुके हैं। तो अगर आपको वीडियो पसंद आया होगा तो वीडियो को ज़रूर लाइक और शेयर कीजिएगा और चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। फिर चलिए अगले वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।